अब मैं पूरे सम्मान के साथ हमारे प्रदेश के सम्माननीय अध्यक्ष VD शर्मा जी को आमंत्रित करता हूं कि वो हमें मार्गदर्शन दें। जोरदार तालियों के साथ स्वागत।
बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद। आज इस भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय में सदस्यता ग्रहण समारोह के अवसर पर हमारे बीच उपस्थित हमारे लोकप्रिय, यशस्वी, संवेदनशील और हम सबके नेता ऐसे आदरणीय मुख्यमंत्री आदरणीय shivraj singh chouhan जी, मैं चाहता हूं कि जोरदार तालियों से हम उनका स्वागत करें। और इस madhya pradesh को जिन्होंने दुरावस्था से बचाया, इस madhya pradesh के गरीबों को जिन्होंने बचाया, क्योंकि shivraj singh chouhan तो विगत पंद्रह वर्षों में लगातार काम करते हुए गरीबों का दिल जीत रहे थे और उन्होंने madhya pradesh को स्वर्णिम madhya pradesh बना दिया था। लेकिन मित्रों, दुर्भाग्य से कुछ बीच में घटना हो गई और एक ऐसा मुख्यमंत्री बन गया जिसने पूरे madhya pradesh को गर्त में डाल दिया। लेकिन पूरे madhya pradesh को बचाने के लिए और गरीबों के हितों के रक्षण के लिए जिन्होंने बीड़ा हाथ में उठाया, ऐसे आदरणीय jyotiraditya scindia जी हमारे बीच में उपस्थित हैं, उनका हम जोरदार तालियों से स्वागत करें। हमारे वहां के पूर्व विधायक भाई मनोज चौधरी जी, हमारे सभी वरिष्ठ नेता, और आज इस अवसर पर जो इस सभागार में हमारे भारतीय जनता पार्टी के कभी सम्माननीय बंधु भी यहां पर उपस्थित हैं, हमारे तुलसी सिलावट जी यहां पर उपस्थित हैं, नरेंद्र सिंह राजपूत जी हमारे जिला पंचायत के हमारे भारतीय जनता पार्टी के वहां के सम्मानीय अध्यक्ष हैं, राय, राय सिंह जी भी यहां पर उपस्थित हैं। ऐसे सभी हमारे लोग आज पूरे हाटपीपल्या विधानसभा के जो बड़ी संख्या में आज कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। मैं भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष होने के नाते मैं आप सबका बहुत तहे दिल से भारतीय जनता पार्टी में हृदय से बहुत स्वागत करता हूं। और आपको आज आदरणीय shivraj singh chouhan जी और आदरणीय jyotiraditya scindia जी के साथ उनकी उपस्थिति में एक आश्वासन आपको जरूर देना चाहता हूं। आदरणीय सिंधिया जी अभी कह रहे थे कि आप दोनों को इन सबके हाथों में सौंपा जाता है। कल किसी ने कहा सिंधिया जी को कि आप और शिवराज जी अब एक और एक मिलकर के दो हो गए, तो सिंधिया जी ने कहा था कि एक और एक मिलकर के दो नहीं, एक, एक और एक मिलकर के ग्यारह हो गए। मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि अब एक और एक ग्यारह नहीं, अब तीन मिलकर के एक और एक एक सौ ग्यारह हो गए। इसलिए भारतीय जनता पार्टी इस परिवार में आप सब लोग आए हैं और इस परिवार के अंदर कभी आपको यह एहसास नहीं होगा कि आप कहीं और आए हैं। आपका घर परिवार के साथ, उस आत्मीयता के साथ परिवार के अंग बनकर के हम काम करेंगे। यह मैं भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष होने के नाते से आपको विश्वास दिलाता हूं। और हम सब मिलकर के इस यात्रा को जो आदरणीय सिंधिया जी ने उठाई है, भाई मनोज जी ने त्याग पत्र देकर के इस दुरावस्थावादी और भ्रष्टाचार युक्त सरकार को madhya pradesh के अंदर समाप्त किया है। ऐसे इन महान योद्धाओं के लिए हम लोग मिलकर के आगामी समय में होने वाले 24 विधानसभाओं के चुनाव हैं। आज इस सदस्यता ग्रहण कार्यक्रम के बाद हमको संकल्प लेकर के जाना पड़ेगा, हमको अपने आप में तय करके जाना पड़ेगा कि ये जो चुनाव है हाटपीपल्या विधानसभा का जो उपचुनाव है, जो पिछली बार मनोज चौधरी जितने से जीते थे, अब भारतीय जनता पार्टी दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है, उसकी इतनी बड़ी ताकत है, बूथ बूथ पर हमारा स्ट्रक्चर है, हम सब मिलकर के ताकत हमारी बड़ी हुई है और हम सब मिलकर के इस ताकत के साथ मैं आपसे चाहता हूं कि संकल्प लेकर के हम आगे बढ़े। यहां से जाने के बाद कि दुगने से भी ज्यादा मतों से इस चुनाव को जीत करके congress को बताएंगे kamal nath और दिग्विजय सिंह जी, तुमने madhya pradesh के साथ क्या किया था, तुमने इस madhya pradesh की जनता के साथ कैसे धोखा दिया है, कैसे झूठ बोला है। इसलिए आज इस अवसर पर एक बात और मैं आप सब लोगों से कहना चाहता हूं। मैंने जिन शब्दों का उपयोग किया है, आपको उन शब्दों का वाहक बनके, आपको भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता बनके बूथ बूथ पर नीचे जाना पड़ेगा कि माननीय सिंधिया जी ने और मनोज चौधरी जी ने उन लोगों को जमीन पर लाया है जिन लोगों ने madhya pradesh को बर्बाद कर दिया था। संबल योजना आदरणीय shivraj singh chouhan ने प्रारंभ की थी, गरीबों के दिल को जीता था। भैया संबल योजना क्यों बंद की आपने? आपने उन बेटियों को, लाडली लक्ष्मी बेटियां, उनकी आपने कहा कि पच्चीस हजार नहीं इक्यावन हजार देंगे। आप पूरी हाटपीपल्या विधानसभा में एक कोई बेटी नहीं बता सकते जिसको एक रुपया मिला हो। आप भांजियों से ही धोखा कर गए। और यहां इतने बड़े जन समुदाय को मैं पूछना चाहता हूं कि जो अपनी भांजियों से धोखा करता है उसके साथ क्या होता है? बसता नहीं है। भांजियों से आपने धोखा किया, गरीब किसानों से धोखा किया, गरीबों के साथ धोखा किया। इसलिए आदरणीय सिंधिया जी ने कहा था कि हम सड़कों पर उतरेंगे। उन्होंने चैलेंज कर दिया था कि सड़कों पर उतर जाओ, तो वो तो सड़क पर उतर गए, लेकिन तुम्हारी सरकार भी सड़कों पर आ गई सिंधिया जी और मनोज चौधरी के कारण। तो हमको इस दिशा में नीचे तक जाना पड़ेगा। झूठ वाले लोगों से झूठ जो बोलते हैं, दिग्विजय सिंह भारत का सबसे बड़ा झूठ बोलने वाला आदमी है।
सबसे बड़ा, और मैं तो कभी एक बार कभी वहां पर गया था, राघोगढ़ के अंदर एक संघ का कार्यक्रम था, उसमें मैं सामने से मुझे किसी ने कहा तो मैंने कहा कि भारत का आज का जयचंद बनकर के खड़ा है, जो हमेशा भारत के खिलाफ बोलता है, हमेशा सेना के खिलाफ बोलता है, हमेशा जो देशभक्ति का काम करता है उसके खिलाफ बोलता है। आप कभी भी देखिएगा, आज भी ये लोग कह रहे हैं कि चीन के अंदर क्या हुआ इस पर आपको बताना चाहिए। अरे भाई, चीन के अंदर तो वो हुआ जो पहले कभी किसी भारत के अंदर हमारी सेना ने अपने अधिकार नहीं दिए थे, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री ने चीन की, चीन के अंदर जो हमारी सेना वहां पर सीमाओं पर खड़ी थी उसको अधिकार देख करके, जो आदरणीय अभी shivraj singh chouhan कह रहे थे, गर्दन मरोड़ करके भारत के उन सैनिकों पर हमला करने का जवाब अगर किसी ने दिया है तो प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में उस सेना ने जाकर के सीमा पर दिया है, और आज लेह में जाकर के माननीय प्रधानमंत्री उनको संबोधित कर रहे हैं। इसलिए मित्रों, हम सब लोग मिलकर इस सदस्यता ग्रहण कार्यक्रम के बाद आप भारतीय जनता पार्टी के परिवार के अभिन्न अंग हैं। हम सब मिलकर के काम भी करेंगे, आगे भी बढ़ेंगे और मनोज चौधरी जी को प्रचंड बहुमत से जिताकर इस चुनाव में इतिहास बनाने का संकल्प लेकर हम आज यहां से संकल्प लेकर के जाएं, इसी आशा और विश्वास के साथ आप सबको बहुत बहुत बधाई। जय हिंद, जय भारत।
अब एक बार जोरदार तालियां।